Hello friends, welcome to my YouTube channel Sinha's Sewing Art. आज की वीडियो में मैं एक बहुत बड़ा सुंदर और सिंपल ब्लाउज़ का डिज़ाइन बताने जा रही हूँ, जो बैक साइड में हमारा होगा। देखिए, मैंने ब्लाउज की कटिंग कर ली है, जो बैक पार्ट है। और बैक पार्ट का आप इसका मेज़रमेंट मैं आपको बता देती हूँ, मैंने कितना कट करा है। जो हमारा तीरा है वो साढ़े पाँच इंच मैंने लिया है और मुड्ढा छः इंच लिया है। चेस्ट ग्यारह इंच है और तेईस इंच चेस्ट का ये मैं ब्लाउज बना रही हूँ। इसके बाद हम इसकी गले पर कटिंग करेंगे निशान लगा के। तो ये मैंने सवा दो इंच चौड़ाई ली है और साढ़े नौ इंच के लगभग, साढ़े नौ या दस इंच आप इसका ले लीजिए लंबाई। तो मैंने दस इंच लंबाई ले ली है। इसके बाद ऐसे मार्क करेंगे। सिंपल सा मटका गला जैसे हम बनाते हैं उस तरह मैंने निशान लगा लिया है इसमें। अब देखिए, निशान लगाने के बाद अब इसकी हम कटिंग कर देंगे। मेरा अगर वीडियो देखते हैं, अगर आपको अच्छा लगता है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें और मुझे सपोर्ट करें ताकि मैं और अच्छे अच्छे वीडियो आगे बना सकूं। मैंने इसकी देखिए कटिंग कर दी है यहाँ पर कपड़े पर। अब इसको अस्तर के कपड़े पर रख के इसको सेट करेंगे और एक सिलाई चला लेंगे। यहाँ पर गले पे सिलाई चला लेते हैं एक पैर का मार्जिन देते हुए। जिस शेप में हमने गले कटिंग करी है उसी शेप में सिलाई चलाएंगे। गोलाई देते हुए यहाँ पर हम सिलाई चला लेंगे। देखिए, इस तरह मैंने पूरे गले पे सिलाई चला दी है। अब इसके बाद जो नीचे वाला पार्ट है, नीचे वाले पार्ट और अस्तर को एक साथ रखते हुए नीचे के हिस्से पे भी सिलाई चला देंगे। अब हमें कट करना है। जो गला हमने सिला था अस्तर के कपड़ा का जो एक्स्ट्रा है उसको कट करके निकाल देंगे। ये कट करके निकल गया। अब देखिए, जहाँ जहाँ गोलाई पर निशान है वहाँ पर हम कट करके निशान लगा देंगे हल्का हल्का, ताकि जब हम पलटेंगे तो अच्छे से गला बैठ जाए। तो हर तरफ गोलाई की तरफ निशान लगा देंगे, कट का छोटे छोटे कट लगा देंगे। उसके बाद इसको पलटेंगे हम। नीचे एक्स्ट्रा कपड़ा कट करके निकाल देंगे। अब देखिए, इसको पलटने के बाद हमारा जो गला है वह ऐसे बनकर आता है। अब इसके ऊपर एक सिलाई चला देंगे ताकि जो गला अच्छे से बैठ जाए। ये पूरे गले में मैंने सिलाई चला दी है। अब देखिए, गला हमारा इस तरह आ रहा है। उस तरह उसी तरह हम अब नीचे भी एक सिलाई चला देंगे ताकि नीचे वाला भी जो पोर्शन है वो अच्छे से सेट हो जाए। अब हमें क्या करना है, दोनों गले को बराबर रखते हुए अच्छे से सेट करते हुए बीच में से इसको कट कर देंगे और यहाँ पर प्लेट का निशान लगाएंगे। जो हम बैक पार्ट में प्लेट का निशान लगाते हैं, आप प्लेट का निशान लगा के उसके बाद दोनों पार्ट में हम एक प्लेट लगाएंगे लगभग साढ़े तीन इंची के लंबाई में।
दोनों पार्ट में प्लेट लगा देंगे। शुरू में डबल सिलाई चलाते हुए और लगभग साढ़े तीन इंच की लंबाई में प्लेट लगा देंगे। देखिए, मैं दोनों भाग में जो हमारी प्लेट लग चुकी है। अभी सवा इंची की लगभग मैंने ये टुकड़े लिए हैं, सवा इंची लंबाई चौड़ाई में, और सुई की मदद से मैंने देखिए कि ये बटन टाइप में बनाए हैं। लुपी जिसे आप कह सकते हैं, लुपी टाइप में है ये। देखिए, मैं जैसे बना रही हूँ सुई की तरफ़ से, सुई की मदद से हम इसे बनाएँगे ताकि इसका जो शेप है बहुत अच्छा आएगा। और इसको हम या तो आप सिलाई से भी बाँध सकते हैं सिलाई करके, लेकिन मैंने हाथ से बांधे क्योंकि मुझे छोटे छोटे बनाने हैं तो हाथ से बांधने पर ही अच्छे बन रहे हैं। और इसके एक्स्ट्रा कपड़ा जो है कट करके निकाल देंगे। और देखिए बड़ी वाली सुई लेनी है, बड़ी वाली सुई से आप इसको आराम से बना सकते हैं। और फिर डबल धागा लेके इसे आपको ऐसे बाँध देना है। इस तरह आप कम से कम आठ दस रुपया बना लीजिए, जो जितनी हमारी ब्लाउज पे लगेगी। देखिए जो बैक पार्ट है, बैक पार्ट का जो राइट साइड है, वहाँ पे मैंने इसको ऐसे रखा हुआ है। इस तरह रखकर आपको सिलाई चलानी है अच्छे से सेट करते हुए। तो इसको एक एक करके ध्यान से सिलाई चलाइए, बराबर एकदम दूरी में रखते हुए। आप एकदम चिपका के भी इसको रख सकते हैं। मैंने हल्का सा मार्जिन रखते हुए सिलाई चलाई है। ये सारी रुपये को रखते हुए मैंने सिलाई चला दी है यहाँ पर। थोड़ा ऊँचा लग पड़ता है वहाँ पर तो सिलने में थोड़ी दिक्कत होती है। और जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको बाद में कट करके निकाल दिए। अभी हम कपड़ा लेंगे और कपड़े में लगभग डेढ़ इंच चौड़ाई का एक पीस काटेंगे। जो आपका पीछे वाला पार्ट है उससे आपका एक इंच या पौना इंच बड़ा होना चाहिए। और उसके बाद इसको यहाँ पर डबल पट्टी की तरह हम लगाएँगे यहाँ पर। आप इसे बैक ओपन भी रख सकते हैं, लेकिन मैंने डिज़ाइन तो बैक ओपन का बनाया है, लेकिन मैंने बैक ओपन रखा नहीं है इसे। इसको मैं सील के इसको बंद कर दूँगी। तो अभी मैं फ़िलहाल डबल पट्टी इसमें लगा रही हूँ, ताकि लगे कि वहाँ पर हमारे बटन लगा हुआ है। तो देखिए बटन पट्टी जैसे आप लगाते हैं फ्रंट में, वैसे ही इसमें पीछे हमें बटन पट्टी लगा देनी है। अभी एक सिलाई चला दिए, इसको डबल करके इसके ऊपर मोड़ते हुए सिलाई लगाएँगे। ये हमारी डबल पट्टी लग के तैयार हो गई है। और देखिए नीचे से मैंने मोड़ दिया, अगर आप चाहें तो सिंपल भी रख सकते हैं। तो फिर हम पहले हम तिरछी पट्टी निकाल लेंगे। मैंने गोल्डन कलर का एक कपड़ा लिया है, उसमें सवा इंच के लगभग तिरछी पट्टियाँ तीन चार निकाल ली हैं, जितनी हमें ज़रूरत पड़ेगी उतनी हम लगाएँगे और इसको क्रॉस वाइज रख के जोड़ देंगे।
अब हम जो ये पार्ट हमारा तैयार हुआ है, इस पार्ट पे हमें बटन, ये पाइपिंग लगानी है। तो सबसे पहले हमें नीचे से रखते हुए, देखिए आपको उल्टा रखना है और जो सिलाई लगी हुई है पाइपिंग को नीचे रखना है, साइड में बराबर कट कर देंगे। अब पाइपिंग को आपको खींचना है, कपड़े को सिर्फ घुमाना है, नीचे वाली पाइपिंग को खींच के लगाना है। अगर खींच के नहीं लगाइएगा तो पाइपिंग की गोलाई जो है वो अच्छे से बैठेगी नहीं। तो हमें पाइपिंग को खींचते हुए और कपड़े को सिर्फ घुमाना है और जो साइड में आया है हमारा कट पर, वहाँ पर उठाकर मशीन को इस पाइपिंग को आगे बढ़ा देना है। देखिए हमारी पाइपिंग यहाँ पे लग गई, मैंने एक्स्ट्रा कपड़ा कट कर लिया है। अब इसको मोड़ के हम पाइपिंग बनाएंगे, जैसे हम पाइपिंग बनाते हैं वैसे बनाएंगे। मैंने पाइपिंग बनाने का वीडियो पहले ही भी डाल रखा है, अगर आपको डिटेल में देखना है तो आप उसे समझ सकते हैं। अब हल्के हाथों से खींचते हुए पाइपिंग वाले कपड़े को खींचते हुए उसके ऊपर मशीन चलाएंगे। तो हमें मशीन जो चलानी है वो हमें पाइपिंग पे नहीं चलानी है, कपड़े के और जो पाइपिंग की सिलाई है उसके ऊपर मशीन चलानी है। तो पाइपिंग वाले जो ये हम सिलाई चलाते हैं वो बड़े ध्यान से चलाते हैं धीरे धीरे, ताकि हमारी पाइपिंग पे भी सिलाई ना चढ़े और बाहर भी ना निकले और पाइपिंग भी गोल से अच्छे से बैठे। तो इस जैसे मैंने कॉर्नर पे मशीन को उठाकर फिर यहाँ पर घुमाते हुए सिलाई चलाई है। देखिए इस तरह पूरे गले पर आपको पाइपिंग अच्छे से सेट करते हुए बैठा देनी है। और जहाँ हमारे मटका गले की तरह ऊपर तरफ गोलाई आ रही थी वहाँ भी ध्यान से बनानी है पाइपिंग। ये हमारा एक पार्ट बनके तैयार हो गया है। अब इसी तरह दूसरे पार्ट में भी हम उल्टे करके, उल्टा करके और पाइपिंग को नीचे रखकर इसमें भी पाइपिंग लगा लेंगे। लेकिन यहाँ पर जब हम पाइपिंग लगानी है एकदम नीचे तक नहीं लगानी है, सिर्फ गले में ही पाइपिंग लगानी है। देखिए इस तरह दोनों पार्ट में पाइपिंग लग गई है। यहाँ पे मेरे दोनों पार्ट बनकर तैयार हो गए हैं। अब इसके बाद हम दोनों पार्ट्स को रख के एक दूसरे के ऊपर अटैच कर देंगे। आप चाहें तो इसको खुला भी रख सकते हैं, हुक और बटन बटन भी लगा सकते हैं, लेकिन मैंने इसको सिर्फ शो के लिए पीछे के लगाया है, मैंने इसे बंद कर दिया है। मैं इसे फ्रंट ओपन बनाऊंगी तो इसलिए मैंने पीछे साइड आप मैंने इसे बंद कर दिया है। एक्स्ट्रा कपड़ा जो कट करके निकाल दीजिए। इसमें जो एक्स्ट्रा कपड़ा है वो अगर आपका ऊपर नीचे हो रहा है, सिलाई में थोड़ा हो जाता है, कोई बात नहीं, उसे हम काट के निकाल देंगे यहाँ पर, क्योंकि हमें नीचे पाइपिंग लगानी है तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। और देखिए इसके बाद हमें यहाँ पे नीचे पाइपिंग लगानी है। ये पाइपिंग का कपड़ा मैंने जोड़ रखा है और इसको हम फिर जैसे हमने गले पे पाइपिंग लगाया था उसी तरह इस पर भी पाइपिंग लगा लेंगे नीचे वाले पार्ट पर। यहाँ पर भी पाइपिंग को हल्के हाथों से खींचते हुए लगाना है, कपड़े को नहीं खींचना है, हल्के हाथों से खींचना है। और इस तरह पूरे में पाइपिंग के कपड़े को अटैच कर देंगे।
और फिर उसी तरह पलट कर फिर हमें इसकी पाइपिंग को बैठाते हुए एक सिलाई चला देनी है। इस तरह पूरे नीचे के पार्ट में हम पाइपिंग को सेट करते हुए एक सिलाई लगा के पाइपिंग बैठा देंगे। अब हम इसके चलते हैं लटकन बनाने के लिए। तो लटकन के लिए मैंने चार इंच लंबाई चौड़ाई में कपड़ा लिया है, जो मेरा मैचिंग का कपड़ा था गोल्डन कलर का। और यहाँ पर लगभग पौने तीन, दो इंच का मैंने छोटा सा ग्रीन कलर का कपड़ा भी लिया है। और देखिए हम इसको लटकन बना रहे हैं, डबल फोल्ड में कर देंगे। और उसके बाद फिर इसको दोनों साइड से एक एक फोल्ड में इसको फोल्ड करेंगे। देखिए इस तरह जैसे मैंने बता दिखाया है इस तरह, और फिर इसको यहाँ से एक बार और पलट देंगे। तो अब हम यहाँ पर अब अच्छे से पकड़ते हुए इसे यहाँ पर सिलाई चलाएँगे। शुरू में लास्ट में डबल सिलाई चला के इसको लॉक कर देंगे। इस तरह ये हमारा सिलाई चल गया। अब देखिए इसको खोल के देखते हैं कितना सुंदर हमारा एक फ्लावर की तरह बन के हमारा तैयार हो जाता है, खूबसूरत सा। अब इसके ऊपर एक कैप लगाना है हमें, तो जो हमने कपड़ा काटा था उसी को रखते हुए, उल्टा रखते हुए एक सिलाई चला देंगे डबल फोल्ड में। और एकदम आपको उसके साथ सटा के सिलाई चलाना है, ऊपर नहीं चलाना है बिल्कुल भी। अब इसे पलट देंगे। एक्स्ट्रा कपड़ा काट के निकाल लीजिए और फिर पलट दीजिए। देखिए पलटने के बाद हमारी कितनी खूबसूरत लटकन बनकर तैयार हो गई है। इस तरह मैंने दोनों लटकन बना ली है, जो बहुत ही प्यारी लग रही है। इसे हम ब्लाउज पे अटैच कर देंगे। और ब्लाउज पे सिलने के बाद मैंने जो वो बैक पार्ट था वहाँ पे मैंने मोती भी अटैच कर दिए हैं। तो आपको मेरा ये सिंपल सा प्यारा सा डिज़ाइन कैसा लगा कमेंट में ज़रूर लिखिए, लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thanks for watching.